यूपी के सीम योगी आदित्यनाथ के गया अगमन को ले करते जस्वी यादों ने कसा तन जो कहा नफरत फैलाने गया आए थे योगी आदित्यनाथ पांच लूट कांज का खुलासा करते हुए बेगुसराय पुलिस ने पांच लूटेरों को किया गिरफतार हतियार सही दो कीलो गांजा बरामत और अपरादी के सुरक्षा में दो पुलिस कर्मियों के लापरवाही का मामला आया सामने कैदी को बगैर हतकड़ी के छोड़ खुद नींद लेते दिखे पुलिस कर्मी पुलिस ने पेच्छोल पंप लूट समेथ पांच लूटकान का खुलासा करते हुए पांच लूटेरों को गिरफतार किया है पुलिस ने गिरफतार अफरादियों के पास ये दो पस्टल, छे कार्टूस, लूटी गई, दो बाइक, 18 मोबाइल, सही 2 किलो गांजा भी बरामत किया है वह इस बात की पूरी जानकारी स्पी आवकाश कुमार ने दी अगले खबर बाड से है बाड अनुमंडलिया अस्पताल के इमर्जेंसी वाड में कैदी को बगेर रसा या हतकडी के अपने से विपरित दिसा में बेट पर छोड़ कैदी की निगरानी में आये दो पूलिस कर्मी रसा को अपने माथे के पास रख दोनों विपरित दिसा में सोई दिखे इन्हें गिरपतार अभियुक्त के भागने की तनिक भी परवा नहीं है बता दे कि गौरब कुमार नामके की युवक को प्रेम प्रसंग में पिटाई के बाद उसे पिस्टल के साथ पुलिस के हवाले कर दिया गया था पिटाई में गंभी रूप से घायल युवक को इलाज के लिए अनुमंडली अस्पताल लाया गया वही जब मीजिया कर्मी पर इस पुलिर जवाय की नजर पड़ी तो मामले को समझ गया और फिर वहां अपना हरकत दिखाना शुरू कर दिया पुलिस से इस बाबत बात की गई तो उन्होंने कुछ भी कहने से इंकार कर दिया बेगुसराए में CAA को लेकर कॉंग्रेस के द्वारा जन समबात कारिक्रम कायुजन किया गया वही जन समबात के बाद राजियू गांधी की प्रतीमा का अनावडन भी किया गया बता दे कि कॉंग्रेस प्रभारी श्रक्ते सेंग गोहिल ने कहा है कि केंद्र की सरकार महंगाई बिरोजगारी से ध्यान भचकाने के लिए CAA और NRC जैसे कानून को ला रही है उन्होंने कहा कि देश के प्रधान मंत्री अपने डिगरी नहीं दिखा पा रहे हैं ऐसे में लोग अपने माता पिता की डिगरी कहां से लाएंगे गरीब आदमी महंगाई के मार से परिशान है यूँआ रोजगार चाहता है रोजगार नहीं है और देश का गुस्सा हिंदू-मुसल्मान करके डाइवर्ड करने के लिए भाजपा सरकार CAA, NRC और NPR की बात करें अब जब मोदी जी अपनी डिगरी नहीं दिखा पा रहे हैं मोदी जी की करीबी मंतरी वो भी अपनी डिगरी नहीं दिखा पा रही है स्वर्गे ठाकुल प्रिसाद की जेंती समारो के अवसर पर फतुहा नगर इलाके में पतना साहिब सांसर रविशंकर प्रिशाद के निर्देश पर फतुहा नगर की मंद्यल अध्यक्ष शोभा देवी ने इलाके के अलग-अलग मुहले के सो व्रिधर जनों के बीच कंबल का वीतरन किया खबर सीता मढ़ी से है दहेज के भूखे भेडियों ने पहले तो दहेज की खातिर विवाहिता को प्रतारित किया उसके साथ मारपीट कर बंधग बनाये रखा और फिर जब डिमांड पूरी ना हो सकी तो उस विवाहिता को उसके ससुराल वालों ने जिंदा जलाने की कोशिस की सीता मढ़ी के बाचपत्टी की रहने वाली रूबी मिस्रा पूरी तरह से जुलस चुकी है इसे देखने से ऐसा लगता है मानो इसने अपनी जिंदगी से चंद सासे उधार मिली है जो सासों की डोर कभी भी जिंदगी से रिस्ता तोड़ कर सदा के लिए इसे मौत की आगोश में ले सकती है बता दें कि पुलिस ने भी इस मामले में पहले जरा भी दिल्चस्पी नहीं दिखाई जब पिडिता को इलाज के लिए पतना PMCH में भर्ती कराया गया तब जाकर वहाँ पिडिता के फर्द बयान कराया जा सका बाप से गाडी मांगे लागारी मांग ला पुचात से जार रुपेया दिए ने खड़ी देक लिए तो कर दूमारे बापको बेटे जमीन खड़ी देगा मैं इसके बच्चे को वी रख रहा हूँ उसको बेटी को वीरख रहा हूँ यह चब इस तारी को जिलाया है वामला है एक से चुछत की ब्यान कराने के लिए आप पहले से पती द्वारा देज की मांग किया जा रही थी अजिसके चर्देशन को परतारित किया रहा था धंकी भी देज रहा था कि तहेज नहीं मिलेगा तुको मगरार साथ बहुत जगने गर्णा करें ले जोई अब इसके साथ अच्छी गर्णा हो जगया के सरकिट हाउस में मीडिया से रूबरू होते हुए तजस्वियादों ने योगी आदित्यनाद के सभा को लेकर कहा कि योगी आदित्यनाद बिहार आकर महात्मा बुद्ध की धर्तिपन नफरत फैलाने क काम किया है लेकिन बिहार की जरता उनके जहासे में नहीं आने वाली है इसके साथ ही उन्होंने लालू प्रिशाद के जेल में जरता दरबार लगाने वाले डिप्टी सीम सुसील मोदी के बयान का करताक्ष करते वे कहा कि बेटा अपने पिता से नहीं मिल सकता है सुसील लगतार जो है समाज में नफ्रत बोने का काम कर देज जो है आर्थिक मंदी से बुजर रहा है वेरुजगारी जो दर जो है आपने रेल्वे स्टेशनों का सिपाही भर्ति में हालाद देखे हों किसान बदाहाल है हर तरीके से देश जो है आर्थिक स्थिति जो है जीडिपी जो है वो गिर्ट का और यहां कॉंस्टिशन है उनको यह भी बताना चाहिए था कि जो हमारा संविधान जो है जो धर्म के न करता है आखिर वह भी ऐता है और यह जो है और यह दूसरे से लिंक और अभी जो एंपी आर जो है इनपिया प्र प्रस्ट टेप वह एनार्स पर नया कॉलम भी जोड़ा गया है तो इन लोगों का बैक्गरांड उनले उधर समिधान बचाओ मोचा की दरब से आयोजित अनिस्षीत काली धरना के 17 दिन अपना समर्थन करने विहाज सरकार के पुर्वा उपमुख्यमंत्री सनेता प्रती पाक्षते जस्वी यादो अपने काई विधायक और कारेकरताओं के साथ शहर के शांती बाग मैदान पहु अबा आया था बूद की धर्दी पर नफरत फैलाने लेकिन उसको गया का इतिहास पतान नहीं है हुआ करते हैं हिंदुस्तार को देहां बताओ भूद के घर से मातार चोड़े हैं उसको बोलिए यह आपको पाकिस्तान क्या भेजेंगे भारत में कितने मुष्ण जाले वहीं पाकितान की अस्ताबूद कर देंगे हां अब हम अब आपको ईदुस्तार नाव परेगा, सब पूत देना परेगा कि हम लोग जी देश के नान भी प्रेखें फैठेंगे, हम लोग फेश के नहीं भक्त रहें गिने, अब सब बूत देना पड़ेंगे, का मारा देश जागए प्रात्मिक स्वास्ते केंद मसौधी के प्रभारी चिकित सापदादिकारी डॉक्टर रामा नूजम सिंग को पी एस सी मसौधी में मरीजों को बेहतर चिकित सामूहया कराने के लिए बिहार नूजम परिवार के ओर से शॉल और मुमेंटो देकर सम्मानित किया गया है बात करें अररिया की तो इस्थापना दिवस के अवसर पर अररिया के चाउन हॉल में भव सांस्कृतिक कारिक्रम का योजन किया गया कारिक्रम का उठगाटन सांसत प्रदीप कुमार सिंग जीला पदादिकारी बैदनाथ यादो सही जीला परसाद अधक्ष आफ्ताब अजीम ने दीप्रज्वलित कर किया चाउन हॉल में सांस्कृतिक कारिक्रम में इस्थानिय कालाकारों के साथ बच्चों ने भी एक से बढ़कर एक शांदार प्रस्तूती दी उन्होंने प्रजेक्ट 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 प्लिए जिसकी लज़र से अरदिया पासर आगे की ओर अटेक्षब है और अगे तारी वाले जिलों में रोज़र से चुटे हम अगी वर्पदार में अरदिया में बढ़कर प्रजेक्ट होना है उसके लिए धंजवाब देते हैं उन लोगों के जवाने में नहीं रहा जिला बढ़ा था और आज आप लोगों ने हम समों को जवाब देहीं दिया है जंटुप्टिंदी के रूप में अरदिया में एक बाला नहीं दो बार भिधायत के रूप में हमारे हम बंदर में एनक की सारे संस्थानों पे हमारा काड़ शुरू हो गया है नागरिक्ता संसोधन कानून के विरोध में विशाल जनसभा होना है हम है भारत के अध्यक्ष दीपक कुमार और जाहीद अनवर ने प्रेसवारता कर बताया कि 16 दिसंबर को और अरिया के आजाद अकैडमी में विशाल जनसभा कायोजन किया जाएगा जिसमें गुजरात के विधायत जिगनेश मेवानी सहीत जे एन्यू की छात्रा प्रियंका भारती भी जनसभा को सम्वोधित करेंगी NPR, NRC और CAA के विरोध में जो पूरे मुल्क में लोग विरोध कर रहे हैं जो एक मुहीम चल रही है हम लोग उस मुहीम का एक हिस्टा है और हम लोग यहाँ जिला अस्तर पर इस कायजक्रम को हम है भारत के बैनर तले चला रहे हैं पिछले 7 जनवरी 2020 से हम लोग धरना दे रहे हैं लगातार धरना दे रहे हैं यह सुबह 10 बजे से लेकर रात के 8 बजे तक चल रहा है अस्थानिय कारगिल पार्क में हम लोगों ने इसको शुरू किया था लेकिन प्रशाशन के दबाव में प्रशाशन दबाव महसूस कर रही थी तो हम लोगों को वहां से अन्यत पर जाने को कहा गया तो हम लोग अपना अस्थान परिवर्तित कर लियें लेकिन हमारा यह धर्णा अभी भी जारी है और यह अगले 22 जन्वरी तक यह लागू रहेगा चुकि 22 जन्वरी को सुप्रिम कूर का फैसला आना है अगर यह फैसला अनुकूल होता है तो ठीक है वरना हम लोग इस धर्णा को आगे भी जारी रखेंगे अतिस सुरक्षित मुंगेर के पुलिस लाइड में सित स्टेक बैंक के एटियम को चोरों ने लूटने का प्रयास कर स्पी लिबे सिंग को कड़ी चुनौती दे दी है जबकि पुलिस लाइड के गेट पर एटियम से दस कदम की दूरी पर जवानों को लाइड की सुरक्षा में तैनात किया गया है बटी थंड में जहां पुलिस लगतार पेट्रोलिंग करने की बात कहकर आम जनता को सुरक्षित करने का दावा करती है वहीं पुलिस लाइड के एटियम को ही लुटेरो ने अपना निशाना बनाया है अब आप बिहार इस ट्रिवी को अपने मुबाइल पर भी देख सकते हैं इसके लिए प्ले स्टोर से आपको हमारा एप डाउनलोड करना होगा इसके साथ ही आप हमारे यूट्यूब टैनल को भी सबस्क्राइब कर ले इस वक्ती खबरों में फिलहा लिता ही मुझे दीजे अजाज़त लेकिन देखते रहे बिहार न्यूज नमस्कार